नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MDSU University के exam form को लेकर क्या बड़ी update है कब से start हो रहे हैं बहुत सारे आपके comments आ रहे थे सरे MDSU University के exam form कब से start होंगे तो आज के इस वीडियो में मैं पूरा explain करने वाला हूँ जो भी official update आई है आप तक share करने वारा हूँ लेकिन उससे पहले चैनल को subscribe कर लिजिए क्योंकि इस तरह हैं की useful वीडियो हम आप के लिए हमेशा लाते रहते हैं और इस वीडियो को उसके उतरा share जरूर कीजेगा ताकि सभी students को इसकी जानकर पहुंच आए तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को पूरी update आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई देने वाली है चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे MDSU University से समन्दित exam form को लेकर जो update आई है तो दोस्तों इस तरह के update हम आप तक पहुंचाते रहेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए हर MDSU University की update जो भी update होगी वो आप तक सेर करने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को सबसे पहले जो update आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है वो मैं पढ़ देता हूँ कि विश्वी देले को प्रिक्षया फोर्म बरवाने और प्रिक्षया कराने को लेकर कोर्ट के निरने और राज्य सरकार की guideline का इंतजार हैं तो दोस्तों मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि जो University MDOSU है ये एक्जाम फोर्म जब भी सरकार का निरने आएगा कि प्रिक्षया करवानी है या नहीं करवानी उसी का इंतजार कर रही है दरसल प्रिक्षया अवेतन सहीत अन्य कामों का ठेका पूरो में जिस फरम को दिया गया था वह ब्लेक लिस्टिड थी इस कांड विस्वी देले प्रजासन ने ठेका रध कर दिया है इसलिए फरम ने हाई कोर्ट में याचिका दायर कर दी इस पर 21 जून को सुनवाई होनी है को हाई कोर्ट का निरने आने के बाद प्रिक्सिया अवेदन लेने का काम शुरू हो जाएगा याणी 21 जून के बाद आपके प्रिक्सिया अवेदन का करिये शुरू होने वाला है वहीं राजे सरकार की गाइडलाइन का भी इंतजार है कि प्रमोट की कौन से वर्ष के के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जब भी फॉर्म स्टार्ट होंगी सबसे पहले इस चैनल के तुरू आपको आपडेट मिल जाएगी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद